Hey everyone, once again आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Best Kharido पर। आज हम बात करेंगे how to use semi automatic washing machine. अगर आपके पास ऑलरेडी है या फिर आप लेने का प्लान कर रहे हैं एक सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन, तो ये वीडियो आप देख लो, क्योंकि आपको यूज़ करना कैसे होता है, कि एक इस्तेमाल कैसे किया जाए सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन का, वो आपको यहाँ पे पूरा पता लग जाएगा। साथ में इसमें क्या फंक्शंस आते हैं, क्या फीचर्स आते हैं, नए मॉडल्स में क्या फीचर्स अवेलेबल हैं जो पुराने मॉडल में नहीं है, उसका भी आपको यहाँ पे अंतर समझ में आ जाएगा। पूरा वीडियो आप देखोगे तभी। और फिर साथ में मैंने वॉश करना भी आपको दिखाया है इसमें कि वॉश कैसे किया जाता है, कैसे ये वाशिंग मशीन वॉश करती है, किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वॉश करते वक्त भी। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर करूँगा मैं सारी की सारी, मेरे साथ जुड़े रहिए एंड। तो जिन व्यूवर्स ने अभी तक इस चैनल Best Kharido को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, उसे जल्दी से दबा दीजिए, उसका कलर चेंज कर दीजिए, एक बार दबाना है, कलर चेंज कर देना है तो वो सब्सक्राइब हो जाता है। और जुड़ जाइए इस फैमिली में। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उनका मेरा तहे दिल से शुक्रिया, और जल्दी से जुड़ जाइए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको लेटेस्ट ऑन टाइम आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन पहुंच जाए, तो उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप, क्योंकि यहाँ पे मिलती है आपको जो है बाइंग गाइड मिलती है, प्रोडक्ट गाइड मिलती है, टिप्स एंड ट्रिक्स मिलती है, एजुकेशनल वीडियोस मिलती है होम applainces और किचन applainces के ऊपर, तो फैमिली में शामिल हो जाइए। तो शुरू करते हैं। ये एक LG का सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन है जिसके फंक्शन दिखाने वाला हूँ। कुछ नए फीचर्स इसमें नहीं है, लेकिन कुछ पुराने पुराने मॉडल ही है एक्चुअली में, लेकिन मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन में कौन से मॉडल बेस्ट हैं खरीदने के लिए। जो अगर आप प्लान कर रहे हैं खरीदने का या इन फ्यूचर प्लान करेंगे तो उस वीडियो को जरूर देख के खरीदिएगा, क्योंकि उसमें बेस्ट प्रोडक्ट सुझाए गए हैं कि इंडिविजुअल ब्रांड के कौन से प्रोडक्ट सही हैं लेने, क्योंकि बाकी सारे प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो अच्छे नहीं होते मेरी राय में। कुछ ही प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो ब्रांड के जो बेटर होते हैं खरीदने के लिए, अपने घर लेकर आने के लिए, तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। फ्रंट लोड लेनी है तो उसकी भी वीडियो बनाई हुई है ऑलरेडी, यहाँ दिख जाएगी इसके वीडियो को डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा, उसका लिंक मिल जाएगा उस वीडियो को। तो अब इसका फंक्शन मैं आपको दिखाता हूँ। ये नॉर्मली हर सेमी ऑटोमेटिक वाशिंग मशीन्स में मोर ओवर सेम फंक्शंस आपको देखने को मिलेंगे, कुछ डिफरेंट होगा तो मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा। आपको जो है हर वाशिंग मशीन्स में आपको जो है यहाँ पे एक वाटर सप्लाई सेलेक्टर मिलेगा, जिसमें ये वॉश का अगर आप इधर करेंगे तो इधर वॉश के लिए होता है, ये होता है हमारा स्पिन टब के लिए, ये हमारा जो है वॉश टब होता है, ये हमारा स्पिन टब होता है, जो हमारी केजीज़ में मेंशन होती है। सपोज अगर आपका वाशिंग मशीन सेवन के जी का आपने लेने का प्लान किया है तो ये जो हमारा वॉश बॉक्स होता है ये सेवन के जी में आता है, और जो ये हमारा स्पिन टब होता है जिसमें हम ड्राइंग करते हैं अपनी उसको क्लोथ्स को सुखाते हैं, उसकी जो कैपेसिटी होती है इसके मुकाबले में कम होती है। इसीलिए कभी भी अगर हम इसमें जितने कपड़े यूज़ कर रहे हैं उसको सारा का सारा इसमें हमें एक साथ नहीं डालना होता है, क्योंकि इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है, इसकी कैपेसिटी इससे एक के जी और डेढ़ के जी के अराउंड कम होती है। ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी जाननी। और ये जो वॉश फंक्शन है ये आपको यहाँ करना है। ये हमारा वाटर सप्लाई के लिए, ये हमारी इनलेट पाइप है जो आपको मिल जाएगी अपनी वाशिंग मशीन के साथ, जिसका जो यह आउटर पार्ट है यह आपको टैप के साथ लगा देना है। कहीं पे भी आपका नियर बाय टैप होगा वॉशरूम वगैरह में या गैलरी में, उसको आपको लगाना है। ये हमारा प्लग प्लग इन आपको करना है, नॉर्मल प्लग्स इसमें आपको मिलते हैं। अब जब हमें वॉश फंक्शन यूज़ करना है, इसमें दो तरह के फंक्शंस हैं, एक अगर हम वॉश कर रहे हैं, एक हम जब स्पिन टब का यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी एडजस्टमेंट यहाँ से होती है। अगर आप वॉश कर रहे हैं तो डेफिनेटली पानी आपको डालना होगा। इधर आप बकेट का यूज़ कीजिए, इसके अंदर पानी डालने के लिए बकेट का यूज़ करें, या इधर आप जो इनलेट सिस्टम आपको मैंने बताया उसका यूज़ करें। तो बकेट का आप यूज़ करेंगे तो इस इनलेट, और इसको वॉश पे रखना है जब आप इसका यूज़ कर रहे हैं पानी डालने के लिए, तो आपकी जो सप्लाई होगी डायरेक्ट यहाँ इसके अंदर जाएगी वॉश में। अगर आपने इसे यहाँ स्पिन पे सेलेक्ट किया हुआ है, स्पिन पे सेलेक्ट किया हुआ है तो इसकी जो इनलेट है जो है पानी वो इसके अंदर जाएगा, जो दूसरा हमारा टब है स्पिन टब उसमें। अब बात कर लेते हैं इस फंक्शंस की। ये जो हमारा जो फंक्शन है ये हमारा वॉश टाइमर है। ये सारी वो वॉशिंग मशीन्स में आपको 15 मिनट्स का वॉश टाइमर मिलता है। इसे जब हम ऐसे सेलेक्ट करते हैं तो ये हमारा बज़र बजेगा जब ये हमारा ज़ीरो पे आ जाएगा। तो ये ऑटोमेटिक सिस्टम है जो यहाँ पे अपने आप फिट हो जाएगा आफ्टर 15 मिनट्स के बाद। किसी किसी वाशिंग मशीन में जो अभी नए लेटेस्ट मॉडल्स आ रहे हैं उसमें आपको जो है सॉकिंग टाइम भी मिलेगा एक्स्ट्रा 15 टाइम 15 मिनट्स प्लस आपको जो है टूवर्ड्स 35 मिनट्स, किसी में 25 मिनट्स, किसी में 40 मिनट्स। तो जो बाकी का जो टाइम रहता है वो सॉकिंग टाइम होता है। मैंने जो नई लिस्ट बनाई है सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स वाली, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसमें लेटेस्ट मॉडल्स ही कवर किए गए हैं, उसमें सॉकिंग टाइम गिवन है, तो वो आप देख लीजिएगा अगर आपको परचेज़ करनी है तो। फिर आता है नेक्स्ट हमारा वॉश फंक्शन, जो वॉश प्रोग्राम। हर वाशिंग मशीन में सेमी ऑटोमेटिक में आपको जो है तीन वॉश प्रोग्राम मिलेंगे। किसी किसी में बहुत रेयर ऑफ द रेयरेस्ट कोई मॉडल होता है जिसमें आपको चार मिल जाएगा, किसी में दो मिल जाएगा। तो इसमें जेंटल, नॉर्मल और स्ट्रॉन्ग। जेंटल हमारा यूज़ होगा वूलन्स के लिए, नॉर्मल हमारा नॉर्मल क्लॉथ्स के लिए, स्ट्रॉन्ग हमारा जो है जीन्स वगैरह, बेडशीट्स वगैरह उनके लिए हमारा ये यूज़ होगा। फिर देन हमारा जो तीसरा नॉब है वो हमारा होता है ड्रेन सेलेक्टर। ड्रेन सेलेक्टर मतलब जब हम पानी डाल रहे हैं वॉशिंग मशीन के अंदर तो हमें इसको अप यहाँ रखना है, वॉश रिंस पे के ऊपर रखना है। आई होप आपको दिख रहा होगा, वॉश रिंस पे रखना है। जब हमारी वॉशिंग हो जाती है और हमें टब का जो गंदा पानी है उसे निकालना है तो इसको ध्यान रखें, ये वाला जो फंक्शन है अगर इसका पानी निकालना है तो इसे वॉश पे रखें पहले और फिर इस फंक्शन का यूज़ करें हमें यहाँ पे ड्रेन में, तो जो इसका गंदा पानी है वो निकल जाएगा। इसका ऑपरेट करने के लिए यहाँ पर हमारा फोर्थ नोब गिवन है, जिसमें हमारा फाइव मिनट का टाइम रहता है, ड्राइंग टाइम पाँच मिनट के लिए चलता है। तो different different washing machine different different spin tub के आरपीएम के साथ आती हैं। जितना ज़्यादा आरपीएम उतनी ज़्यादा जो होती है इसकी ड्राइंग कैपेसिटी होती है। ये तो रहा हमारा पूरा का पूरा इसका फंक्शन। इसकी मैंने वॉश रेंज बता दी, ड्रेन कैसे करते हैं वो आपको मैंने बता दिया है। तो अभी हमने इसका आउटर स्ट्रक्चर समझा कि क्या इसके फंक्शंस हैं। अब हम इसके इंटरनल स्ट्रक्चर समझ लेते हैं कि क्या सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग में अंदर मिलता क्या है। तो let's see.
Washing machine जो है अभी आपको गंदी नज़र आ रही होगी, ये मैंने जानबूझकर ऐसा रखा है वीडियो में ताकि आप सभी को समझ में आ जाए कि अगर आपने रेगुलरली वाशिंग मशीन को साफ़ नहीं किया तो कुछ इस तरीके की आपकी वाशिंग मशीन की हालत होने वाली है।
अब इसके अंदर जो ये स्ट्रक्चर होता है ये हमारा होता है पल्सेटर, ये हमारा सेंटर पल्सेटर, ये हमारे साइड पल्सेटर्स होते हैं। जो हमारा एक्चुअली जो वाशिंग मशीन काम करता है वो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में काम करते हैं। कुछ वॉशिंग मशीन्स में जिसमें हमारे ये डुअल जेट पल्सेटर गिवन होते हैं, कुछ न्यू मॉडल्स जो आ रहे हैं उसमें डुअल जेट पल्सेटर गिवन होते हैं। वो क्या करेगा कि सेंटर जो पल्सेटर होता है वो हमारा लेफ्ट टू राइट तो मूव कर रहा होता है, लेकिन जो हमारा centre jet dual pulsator use हो रहा है, इम्पेलर कह लें या पल्सेटर कह लें, उसमें हमारा जो अपवर्ड और डाउनवर्ड डायरेक्शन में भी वाटर का जो करंट होता है उसको फॉलो फ्लो करता है। तो उससे क्या होता है कि जो क्लोथ्स की जो स्क्रब होती है वो ज़्यादा इफेक्टिवली होते हैं जो क्लोथ रब होते हैं, क्यों? क्योंकि उसमें डबल मोशन इफेक्ट लग रहा है कपड़ों के ऊपर। और ये हमारा जो है इसमें ये हमारे लिंट फ़िल्टर होते हैं। तो मेरी वाशिंग मशीन में तो यहाँ पे दो लिंट फ़िल्टर गिवन है, किसी किसी में ये एक होता है। और यहाँ पर हमारा जो होता है मैजिक ब्रश कह लें या इसे कहें मैजिक फ़िल्टर यूज़ होता है यहाँ पर। और ये हमारे साइड में क्या होते हैं, इसमें मार्क्स होते हैं, ये हमारा स्क्रबर का काम करते हैं, ये हमारे नीचे ये स्क्रबर का काम करते हैं। तो ये होता है पूरा का पूरा इसका इंटरनल स्ट्रक्चर। फिर अब बात करते हैं इसके स्पिन टब की। स्पिन टब में आपको ये जो है डबल लेयर मिलती है। इसमें आपको ये हमारा जो है टब है जो हमारा रोटेट हो रहा होता है। 1200 RPM, 1100 RPM rotation पर मिनट होता है कि एक मिनट में कितना ये रोटेट होता है, उस हिसाब से यहाँ पे एयर फ्लो बनता है। उस एयर फ्लो के कारण जो होता है पानी जो होता है सक होता है नीचे की तरफ, ताकि आपके कपड़ों का जो पानी है वो निकल जाता है। और यहाँ से आपका जो है वाटर इनलेट होता है, जब मैंने ऊपर आपको सिस्टम बताया था, यह हमारा वाटर इनलेट है, वाटर आउटलेट हमारा यहाँ से ऑटोमेटिक हो जाएगा। और जब आपको यहाँ पे कपड़े रखने हैं और एक एक कपड़े इंडिविजुअल कपड़ों को रखें, इकट्ठे ना घुसाएं इसके अंदर, इंडिविजुअल कपड़ों को रखें ताकि आपके जो कपड़े होंगे वो एक दूसरे में अकड़ेंगे नहीं, ख़राब नहीं होंगे, क्वालिटी सही रहेगी। और फिर कपड़ों के ऊपर आप इसको यहाँ ऐसे रख सकते हैं और इसको कवर करके अपना ये पाँच मिनट वाला स्पिन टाइमर ऑन कर दीजिएगा। ये ऑटोमेटिक यहाँ पे ज़ीरो पर आके बज़र बजा देगा और आपको इन्फॉर्म कर देगा।
अब बात कर लेते हैं कि कपड़े कैसे वॉश किए जाएँ। कपड़े वॉश करने के लिए आपको जो ये वॉश टब है इसमें पानी भर लेना है। अगर आपको पाइप सिस्टम से भरना है तो ऊपर वाला जो आपने नॉब देखा था उसे आप वॉश पे रखिएगा और इनलेट को चालू कर दीजिएगा तो पानी इसमें भर जाएगा। अदरवाइज़ अपने बकेट का यूज़ करें, उसे पानी भरें। पानी से इतना ज़रूर भर लें। काफ़ी लोग क्या करते हैं, बहुत नीचे तक पानी भरते हैं। तो अगर आपके में लिंट फिल्टर गिवन है वाशिंग मशीन में, उस लिंट फिल्टर का सही मायने में उपयोग तभी हो पाएगा जब वो लिंट फिल्टर पानी में डूबेगा। तो लिंट फिल्टर का जो नीचे वाला हिस्सा है उसे पानी में ज़रूर डुबो के रखें, डुबोएं, तभी जाकर उस लिंट फिल्टर का उपयोग आपकी वाशिंग मशीन कर पाएगी, अदरवाइज़ उसका कोई फ़ायदा नहीं है। लिंट फिल्टर क्या करता है, लिंट फिल्टर जब वो पानी में डूबेगा तो जब वॉश हो रहे होते हैं कपड़े तो उसमें से जो रुए निकलते हैं या कपड़ों में जो रुए होते हैं और डस्ट होती है उसको जो है पानी में जो डस्ट होती है उसको जो वो कलेक्ट कर लेता है। इसलिए लिंट फिल्टर को भी क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है टाइम टू टाइम। इसे तो डेली क्लीन करना ज़रूरी नहीं है, वैसे लिंट फिल्टर को वॉशिंग मशीन टब को डेली क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आफ्टर वॉश। अब मैं दिखाता हूँ, जब आप पानी डाल देंगे, पानी डालने के बाद सर्फ डाल दीजिएगा। सर्फ डालने के बाद इसको जो थोड़ा सा रोटेट कर दीजिएगा नॉब के थ्रू। रोटेट करने के बाद वो सर्फ जो है घुल जाएगा। घुलने के बाद आप इसमें कपड़े डाल दीजिएगा, अलग अलग करके कपड़े को डालिएगा। आप इसको जो है अपने नॉब को चला दीजिएगा। नॉब का जब आप चलाएंगे तो कपड़ों की मूवमेंट कुछ इस तरीके की हो रही होगी जैसे यहाँ पे वाटर की मूवमेंट हो रही है। जैसा जैसा वाटर का फ्लो रहेगा।
एक बात ये नीचे एंड में आप देख पा रहे होंगे, ये हमारा जो होता है आउटलेट आउटलेट होता है, ड्रेन पाइप है, जिसका आप जब ड्रेन फंक्शन यूज़ कर रहे होते हैं पानी निकालने के लिए वाशिंग मशीन का, तो ये पाइप का जो आउटलेट है वो आपको वहाँ दिख रहा होगा। मैंने तो अभी ऐसे ही रखा हुआ है, लेकिन आप इसको अपने ड्रेनेज सिस्टम के साथ कनेक्ट कर लें। तो ये तो था पूरा का पूरा फंक्शन और how to use semi automatic washing machine. I hope आप सबको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल गया होगा। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा आपके सारी फैमिली मेम्बर्स के साथ, फ्रेंड सर्कल के साथ, तभी उन तक जो है मेरे चैनल की रीच हो पाएगी और उनको ये वीडियो मिलेगा तो शायद उनकी हेल्प हो जाए। तो जल्दी से जुड़ जाइए। फिर से एक और बार सब्स अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, रेड कलर का बटन को दबाइए, कलर चेंज कर दीजिए और फैमिली में शामिल हो जाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को लाइक करने के बाद।